Friends, welcome to your own channel how to. आज हम आपको Cotton Buds Manufacturing Business के ऊपर जानकारी देने वाले हैं कि कैसे आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हो, क्या बिजनेस रिसर्च करनी है, कितना Investment करना है, कौन से रॉ मटेरियल्स यूज़ होंगे, कितने Area और Manpower के साथ आप इस बिजनेस को सेटअप कर सकते हो, कौन से Licenses के अप्रूवल की ज़रूरत होगी, कौन सी मशीनरीज यूज़ होगी इसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए, क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज यूज़ करनी है आपके इस बिजनेस को ग्रो और प्रमोट करने के लिए। तो इन सारी चीज़ों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देंगे कि आपको एट लास्ट क्या Profit होगा और कौन से Customers को आप इन्हें सेल कर सकते हो। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, तब भी आपको इसके बारे में सारी जानकारी मिल पाएगी कि कैसे आप इसकी शुरुआत कर सकते हो और कितना आप इससे कमा सकते हो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा and hit the bell icon. तो सबसे पहले जान लेते हैं बिजनेस रिसर्च के बारे में। तो आपको पता ही होगा कि कॉटन बड्स कितने यूज़ होते हैं, आप खुद भी इसका यूज़ करते होगे। तो इसकी डिमांड, सप्लाई और प्राइस, इन तीनों चीज़ों की आपको एक नॉलेज लेनी पड़ेगी मार्केट से, और फिर आपको इस प्रोडक्ट का स्वॉट एनालिसिस करना पड़ेगा, जिससे आपको पता चलेगा कि इसकी स्ट्रेंथ्स क्या है, इस प्रोडक्ट की वीकनेसेस क्या है, क्या अपॉर्चुनिटीज है फ्यूचर में और अभी, और क्या थ्रेट्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं इसकी बिजनेस की मैन्युफैक्चरिंग के दौरान और फ्यूचर में भी। फिर आपको ध्यान रखना होगा कि कौन-कौन से हैं आपके कॉम्पिटिटर्स जो ऑलरेडी इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं और मार्केट में एक अच्छा पोजीशन बनाए हुए हैं। और फिर आपको कस्टमर सर्वे करना पड़ेगा कि उनको कैसी क्वालिटी और कैसे टाइप्स के कॉटन बड्स की ज़रूरत है। ये सारी आपको एक बिजनेस रिसर्च करनी पड़ेगी, जिसके बाद आपको एक आइडिया आ जाएगा कि इस बिजनेस को कैसे ग्रो और एस्टेब्लिश करना है। उसके बाद आप एक प्रॉपर बिजनेस प्लान बना पाएंगे कि आपको कितना Investment करना है, कितने मशीनरी, कितने प्रोडक्शन कैपेसिटी की चाहिए, और बहुत सारी चीज़ें आपको पता चलेगी इस बिजनेस के बारे में। तो बिजनेस रिसर्च बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कोई भी बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए कि आप इसकी एक प्रॉपर नॉलेज ले ले, फिर ही कोई भी बिजनेस को स्टार्ट करने का सोचे। अब बात करते हैं रॉ मटेरियल्स के बारे में। तो यहाँ पे आपको spindle, absorbent material, cotton, adhesive materials और पैकेजिंग मटेरियल की ज़रूरत होगी। स्पिंडल मतलब कि जो कॉटन बड्स के बीच में प्लास्टिक का थिन लेयर होता है उसे कहते हैं, और बाकी रॉ मटेरियल्स आपको पता ही होंगे। तो ये सारे रॉ मटेरियल्स यूज़ हो गए इसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए, जो आप लोकल मार्केट या ऑनलाइन से परचेस कर सकते हैं। आप डायरेक्ट डीलर से भी परचेस कर सकते हैं, अब वो आप, आपके कन्वीनियंट के हिसाब से चूज़ कर सकते हो कि कैसे आपको इनकी परचेसिंग करनी है। जहाँ से आपको कन्वीनियंट लगे आप उसकी परचेसिंग कर सकते हो, पर क्वालिटी का बहुत ज़्यादा आपको ध्यान रखना होगा।
तो अब बात करते हैं मशीनरी के बारे में। तो यहाँ पे आपको automatic cotton bud making machine, spindle fabrication machine, cotton buds making machine, packaging machine और अदर टूल्स एंड इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होगी। तो ये सारी मशीनरी की यूज़ से आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हो। यहाँ पे मशीनरी भी आपको लोकल मार्केट, डीलर या ऑनलाइन हर जगह अवेलेबल है। आप आपके कन्वीनियंस और बजट प्लान के हिसाब से इनकी परचेसिंग कर सकते हो। कितने प्रोडक्शन कैपेसिटी की ये मशीनरी होनी चाहिए, तो आप ये सारी चीज़ें सिलेक्ट करके इसकी परचेसिंग कर सकते हो। अब बात करते हैं Investment की। तो यहाँ पे आपको फाइव टू सेवन लैक्स की ज़रूरत पड़ेगी। इसके साथ आप इस बिज़नेस को सेटअप और एस्टेब्लिश कर सकते हो। इस Investment के अंदर Licenses कॉस्ट, वर्किंग कैपिटल, थोड़े टाइम की सैलरीज की payment, machinery cost, raw material का कॉस्ट और जो भी छोटे मोटे एक्सपेंसेस हो गए आपको इनिशियल लेवल में जब आप इस बिज़नेस को एस्टेब्लिश करोगे, उसमें जो भी Investment लगेगा वो सब इसमें इंक्लूडेड है। ये इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है आपके मशीनरी के टाइप्स के ऊपर, आपके रॉ मटेरियल के कॉस्ट के ऊपर और अदर फैक्टर्स पे भी आपका जो Investment है वो इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है। तो अब बात करते हैं Customers की कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग के बाद आप इन्हें किन Customers को सेल कर सकते हो। तो आप इन्हें होलसेलर्स, रिटेलर्स, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज़ जैसे कि मोबाइल इंडस्ट्री है, टीवी इंडस्ट्री है, तो यहाँ पे आप इनको सेल कर सकते हो क्योंकि वो लोग इन्हें यूज़ करते हैं उनकी क्लीनिंग के लिए। तो यहाँ पे भी आपको एक अच्छा मार्केट मिल जाएगा। फिर medical shops, cosmetic shops, supermarkets, local shops, beauty parlours और ऑनलाइन साइट्स पे भी आप इन्हें सेल कर सकते हो। यहाँ पे आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कितने Customers बिल्ड करते हो, कितने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वर्क करते हो और कितना ट्रस्ट बिल्ड कर पाते हो, क्योंकि उससे ही आपका जो बिजनेस है इनडायरेक्टली ग्रो होगा। तो आप यहाँ पे अलग-अलग Profit मार्जिन रख के सेल कर सकते हो, जिससे आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। अब हम आपको बताते हैं मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज, जिससे आप इन Customers को इजीली अट्रैक्ट कर पाओगे और ध्यान में ला पाओगे कि आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो और आपका प्रोडक्ट अवेलेबल है मार्केट में, तभी जाके वो लोग इसको परचेज भी करेंगे। तो आप इसकी एडवर्टाइजमेंट कर सकते हो, पब्लिसिटी कर सकते हो, digital marketing, television marketing, in person marketing, direct marketing और ईमेल मार्केटिंग। तो ये सारी स्ट्रेटेजीज आप अलग-अलग जगह पर यूज़ करके आपके Customers को आपके प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट कर सकते हो, जिससे आपकी जो सेल्स है उसको बूस्ट मिलेगा और आपका बिजनेस भी ग्रो होगा और इनडायरेक्टली आपका जो Profit है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। तो ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आज के टाइम में आपके कोई भी बिजनेस को ग्रो करने के लिए, क्योंकि इसके बिना आप मार्केट में स्टैंड नहीं कर पाओगे, क्योंकि लोगों को जब पता ही नहीं होगा कि आप ये प्रोडक्ट बनाते हो तो वो उनको खरीदेंगे कैसे? तो मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब बात करते हैं Area और Manpower की। तो यहाँ पे आप 800 टू 1000 स्क्वायर फीट के मिनिमम Area में इस बिजनेस को सेटअप कर सकते हो। और Manpower की बात करें तो 5 से 9 लेबर्स की मदद से ये बिजनेस को आप इजीली रन कर पाओगे। ये जो फिगर है Area और Manpower का, वो भी इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है आपके बिजनेस प्लान, बिजनेस मॉडल, आपने कौन से टाइप्स की मशीनरी इंस्टॉल की है, क्या वो सेमी ऑटोमेटिक है, फुल्ली ऑटोमेटिक है, कितना प्रोडक्शन कैपेसिटी है उन मशीनरीज का, उस हिसाब से जो आपका Area और Manpower है वो इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है। जो आपका कैपिटल Investment भी इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है इसकी वजह से। तो अब बात करते हैं Licenses की। तो registration of business, NOC from state pollution control board, MSME Udyog Aadhaar, trademark, GST number, IEC code और इलेक्ट्रिसिटी लाइसेंस। तो ये सारे Licenses के अप्रूवल के बाद ही आप इस बिजनेस को सेटअप कर पाओगे। और ये Licenses बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कोई भी बिजनेस को सेटअप करने से पहले। तो ये सारे Licenses के अप्रूवल के बाद आप इस बिजनेस को सेटअप कर पाओगे। अब बात करते हैं Profit की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कोई भी बिजनेस के लिए। तो यहाँ पे अगर ऑन एन एवरेज हम बात करें तो आपको 30 टू 40% तक का रिटर्न हो सकता है, जो टोटली डिफर करेगा आपके production cost, machinery cost, raw material का कॉस्ट, आपके जो भी अदर एक्सपेंसेस हो गए, फिर आपका जो Area, सैलरीज या कोई भी ऐसी जो इंक्रीज या डिक्रीज हो सकती है चीज़ें, उसके ऊपर भी जो आपका Profit रिटर्न है वो भी इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है। ऑन एन एवरेज बताए तो आपको 30 टू 40% तक का रिटर्न इस बिजनेस से मिल सकता है ऑन ईयरली बेसिस। तो ये इस वीडियो में हमने आपको सारी जानकारी दे दी है, किस टाइप की बिजनेस रिसर्च करनी है, क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन से रॉ मटेरियल्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, कौन सी मशीनरीज आपको परचेस करनी पड़ेगी, कितना Investment करना है, कौन से टारगेटेड Customers हो गए, क्या स्ट्रेटेजीज यूज़ करनी चाहिए, क्या Licenses की अप्रूवल की ज़रूरत होगी और कितना Profit आपको हो सकता है इस बिजनेस से। तो इस वीडियो को आपने अगर ध्यान से देखा होगा तो आपको एक रफ आइडिया आ गया होगा कि कैसे इस बिजनेस को सेटअप कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please subscribe our channel, like, share और अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आपको हमें कॉन्टैक्ट करना हो इस बिजनेस के लिए या कोई भी अदर बिजनेस के लिए तो आप हमें हमारी जीमेल आईडी से कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you.